हम्म। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट Ainy Shah और आप देख रहे हैं WEEKEND SHINE with Ainy Shah। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें और इसी तरह हमारा शो देखते रहें जिसका नाम है WEEKEND SHINE with Ainy Shah। दुपट्टा बड़ा गिरता रहता है, खैर चलें जी। ये ये बड़े खूबसूरत दिन है, बड़े खूबसूरत पल हैं। अब आप देखें रमज़ान जिस जिस तरह बस अब आखिरी दिन ही चल रहे हैं, कोई एक आध दिन कभी भी आपको पता है उनतीस पे भी करा pakistan में ईद हो जाती है और तीस पे भी हो जाती है। तो उनतीस और तीस अब देखें चांद रात किस दिन की होती है, कभी तो बारह साढ़े बारह बजे भी चांद रात हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा कोशिश करें कि चांद रात पे बहनों के घर जाएं, उन रिश्तेदारों से कॉल पे बात करें, ईद वाले दिन उन लोगों से मिलने जाएं जो जिन लोगों से आप नाराज़ हैं। थोड़ा सा अपने दिल में गुंजाइश पैदा करें, थोड़ी सी मोहब्बत लाएं। मुझसे किसी ने उस दिन पूछा कि सबसे ज़्यादा नफ़रत तुम्हें किससे, बड़े क्लोज़ हैं वो मेरे ज़िंदगी में, मेरे बड़े मतलब मेरा एक एक अहम रिश्ता है, जिसने मुझसे पूछा कि तुम्हें कोई किसी से इतनी नफ़रत है कि उसका चेहरा देखने का दिल ना करे। मैंने कहा नहीं, कि किसी से तो होगी। मैंने कहा मैं इतनी नफ़रत ही नहीं किसी से करती, मैं इतनी नफ़रत कभी किसी से नहीं करती। मोहब्बत बहुत ज़्यादा कर सकती हूँ पर नफ़रत किसी से नहीं कर सकती। एक लिमिटेड टाइम के लिए किसी बात पे कोई किसी से हो जाती है पर थोड़ी देर बाद मैं उसके दिल से नफ़रत भी निकाल लेती हूँ, गुस्सा भी निकाल देती हूँ। ठीक है, बात करनी है करें, ना करें तो ना करें। तो इसलिए अपने दिलों में गुंजाइश पैदा करें। आखिरी ये जो एक आध दिन दो दिन बच चुके हैं इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, दूसरों का ख़याल रखें। जिन लोगों का आसपास आप लोगों के लोग हैं, जिन लोगों को आप समझते हैं कि उन्होंने ईद की तैयारी नहीं की और आपके पास गुंजाइश है, उनकी भी उनका भी ख़याल रखें। ईद भरपूर अच्छे से मनाएं। ईद के बाद तो मैं आपके सामने <laughs> ज़रूर हाजिर होंगी। सैटरडे संडे अगले हफ्ते मेरा शो होगा तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर आऊँगी ईद के कपड़े पहन के। खैर फ़िलहाल मेरे साथ जो है मौजूद हैं हमारी गेस्ट, उनको वेलकम करते हुए फिर बहुत मज़े का शो करेंगे, बहुत सारी बातें होंगी उनसे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं सोशल वर्कर हैं तस्नीम ज़ारा, उनको मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह।
अच्छा जी, मेरे पास मौजूद हैं, आज बड़ा मज़े का शो होने वाला है, काफ़ी दिनों बाद मेरे साथ मौजूद है, मुझे वैसे ही बड़ा मज़ा आता है इनके साथ। पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, मुसर्रत नियाज़ी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अच्छा ये बताइएगा रमज़ान है, कैसे रमज़ान गुजर रहे हैं?
अल्लाह का शुक्र है, सही गुजर रहा है।
डबल डबल खुशियाँ ना, थोड़ा और बताएं कि कितना खूबसूरत गुजर रहा है, आप समझ रही होंगी।
हाँ डबल नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजर रहा है।
हाँ हाँ,
अगर आप सियासी वे में कह रही हैं तो फिर बहुत अच्छा गुजरा।
बहुत अच्छा गुजर रहा है ना। तो आपकी तरफ भी आऊँगी, आप भी मुझे बताइएगा, फिर मैं इस तरफ आऊँगी। ये जो एकदम से हालात वाक़यात चेंज हुए एकदम से, अच्छा हम लोगों को ना जहन में यही आ रहा था कि जितने खान साहब रिलैक्स बैठे हुए हैं कुछ नहीं होने वाला, मतलब वो जिस तरह से आके बात करते थे तो लोगों को लगता था नहीं अभी भी जो है ना कोई ना कोई चीज़ इनके हाथ में, फीलिंग्स यही आ रही थी। तो वो एकदम से जब रात को बारह बजे साढ़े बारह बजे एक माहौल चेंज हो गया, सब हैरत में हो गए ये होने वाला क्या है, और फिर एंड क्या हुआ। तो उसके बाद आप क्या समझते हैं कि मुल्की हालात पे क्या असर पड़ा इस चीज़ का, आम आवाम पे क्या असर पड़ा है?
आ, मैं ये इस बारे में सबसे पहले तो ये कहूँगी कि सताईस रमज़ान को इस बाबरकत महीने में अल्लाह ताला ने हमें इतना खूबसूरत मुल्क दिया है और हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि आज़ादी की सांस ले रहे हैं।
बिल्कुल।
इस आज़ादी की सांस को जो है वो बरकरार रखने के लिए, आइंदा नस्ल पे इसको चलाने के लिए, आइंदा नस्ल को अच्छा pakistan का फ्यूचर देने के लिए, जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन है उसके जहन में इस वक्त जो है वो सारा मुल्की सियासत जो है वो इस वक्त आ, उसका कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा।
हम्म हम्म हम्म
कोई जिसकी जो जमात है, जिसका जो भी, मैं एज अ सोशल वर्कर ये कहूँगी कि सबको इस वक्त मिल बैठने की अशद ज़रूरत है।
हम्म
जो भी एक वक्त के तकाजे पे किसने क्या किया, कौन उतर गया, कौन चढ़ गया, मेरे ख्याल में जिस वक्त जो भी पावर जिसको मिलती, as a social worker, social activist, मैं ये एक एक बंदे को कहूँगी एज अ पाकिस्तानी जो है वो अपना किरदार अदा करें। हमारी हिस्ट्री देखें, हमारी न्यू जनरेशन में जब भी पेपर होगा, पर्चा आएगा मुताला pakistan का या हिस्ट्री का, तो आप ऐनी देखें कि वो हमारी नस्ल क्या क्या लिखेगी, किस किस सियासतदान ने अपने 2008 में क्या लिखा, 2018 में क्या वाक़या हुआ।
क्या क्या
तो इस तरह शफाफ अपना किरदार अदा करें pakistan की मईशत में, pakistan के हर शोबे में, कि हमारा जो आने वाला नस्ल, आने वाली नस्ल है उसके लिए राहें हमवार हो, तरक्की की हो, वो ये इसी कम्प्लेक्स का शिकार ना हो जाए कि pakistan के हालात तो इतने बेकाबू थे, कोई बंदा किसी बंदे के साथ जुड़ के pakistan को नहीं सोच रहा था।
हम्म
तो ये सवाल इस वक्त लम्हा फ़िक्रिया है।
हम्म ठीक। अच्छा, आपकी तरफ आऊँगी, आप क्या कहना चाहेंगी, ये जो एक सिलसिला बन रहा था उस टाइम की थोड़ी सी बात कर लेते हैं ना कि क्या, फिर उसके बाद ये भी बात करते हैं मौजूदा जो सूरत हाल है, अब क्या मुल्क की महंगाई में जैसे गरीब आवाम एकदम से सोचती है कि जो साढ़े तीन पौने चार सालों में इतनी महंगाई थी, अब ये तो छः दिन में कम हो कम हो जानी चाहिए, अब उन्होंने वेट थोड़ी करना है, उन्होंने तो बोलना सारी चीज़ें कम हो जाए, तो क्या कहेंगे आप?
देखिए, बात दरअसल ये है कि एनी कोई भी चीज़ एक वक्त में तो नहीं हो सकती।
हम्म बिल्कुल।
अब हम ये कहें कि पेट्रोल डेढ़ सौ रुपये लीटर था और अगर कोई नई गवर्नमेंट आई है तो हफ्ते दस दिन में उसको जो है ना सौ रुपये में कर दे या चालीस पचास रुपये में कर दे, पॉसिबल नहीं है।
हम्म नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
किसी भी चीज़ को बेहतर अंदाज में, एक सही सिमत में, एक सही डायरेक्शन में ले जाने के लिए एनी उसको टाइम चाहिए।
हम्म
और जब टाइम पीरियड है, अभी तो साल तकरीबन साल सवा साल है इलेक्शन के लिए, तो उम्मीद की जा सकती है कि इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ का इत्तेहाद है, इंशाअल्लाह कोई ना कोई बेहतर रिज़ल्ट ज़रूर आएगा और जिससे उम्मीद की भी जा सकती है और आवाम को जितनी उम्मीदें हैं, मैं समझती हूँ कि ये दोनों बड़ी पार्टीज़ pakistan पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की पूरी कोशिश होगी कि वो आवाम के मयार पर पूरा उतरें।
हम्म।
और वैसे भी आवाम मैं समझती हूँ कि कुछ सुकून का सांस तो ले रही है कि जिस तरह से एक नाअहल शख्स गया है और नाअहल शख्स इक़्तिदार में था तो भी मुसल्लत था, अब अगर इक़्तिदार से हट गया है तो सड़कों पर आवाम की सूरत में मुसल्लत है और वो सड़कों पे वही गुन गा रहा है जो 2018 में वो कंटेनर पे गाया करता था।
हम्म। हम्म।
तो मैं समझती हूँ अब भी खान साहब को होश के नाखून लेने चाहिए।
हम्म।
और देखें पौने चार साल तकरीबन खान साहब चोर, एनआरओ नहीं दूंगा और इस किस्म की ज़ुबान अख्तियार मतलब इस्तेमाल करते रहें।
हम्म।
और अगर अब भी रोडों पर जाकर भी और फिर दोबारा जो उनकी पोजीशन बन रही है कंटेनर वाली, अगर उस तरह भी वही चोर, वही नारा, वही नैरेटिव इनका रहेगा नहीं, तो मैं नहीं समझती हूँ कि आवाम इनको वोट देगी या इनको दोबारा से कोई सिलेक्टर इनके लिए मौजूद है, क्योंकि सब सिलेक्टर्स को ही पता है जिन्होंने मुल्क का हाल किया है।
जी।
तो मैं समझती हूँ कि खान साहब को अपना नैरेटिव चेंज करना चाहिए और जिस वक्त जो गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग हैं उनके साथ जाएं और स्पोर्ट मैन स्पिरिट का मुजाहरा करें और अपोजिशन में जाके अपना रोल प्ले करें। जिस तरह के देखें pakistan पीपल्स पार्टी चौदह सीटों पर भी अपोजिशन में जाके बैठी है और उसने गवर्नमेंट का जो है ना रोकथाम की है, गवर्नमेंट को बताया कि यहाँ आप गलत हैं, यहाँ आप ठीक हैं।
बैठे। हम्म।
तो इसी तरह से जाके करें, कर लेंगे कि जी मैं इस्तीफ़े दे रहा हूँ <clears throat> तो बिस्मिल्लाह करें, के पी के से भी इस्तीफ़े दे दें।
हम्म। हम्म।
तो उन्हें पता है कि वो उन कुछ कर नहीं सकते थे और अब वो आवाम को एक नया नारा दे रहे हैं, लेटर का नारा लहरा लहरा के दे, तो ये चीज़ें मैं नहीं समझती हूँ चलने वाली है।
हम्म। अच्छा, थोड़ा सा मैं आपकी जानिब आऊँगी। जब से जो है ये पीटीआई इमरान खान साहब गए हैं तब से karachi की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि karachi में शो करते हो तो karachi की बात कर सकते हो, karachi walay बड़े तकलीफ में, लाइटें बड़ी जा रही हैं, लोड शेडिंग, मतलब इमरान खान साहब हमारे लिए क्या लकी थे, और हमारी जो अपनी सिंध की हुकूमत है जो पीपल्स पार्टी है, तो थोड़ा सा तो karachi वालों के लिए ये तो उनको तो रिलीफ मिलनी चाहिए ना कि karachi walay, अब karachi walay ये बात कह रहे हैं कि शायद इमरान खान ठीक था इसीलिए karachi में लाइट इतनी नहीं जाती थी, अब karachi में लाइट बहुत ज़्यादा जा रही है, गर्मी की सूरत हाल आपको पता है।
देखें एनी एनी बात दरअसल ये है कि लाइट का ताल्लुक सूबाई गवर्नमेंट से नहीं होता, ये चीज़ तो क्लियर है आपके पास।
हम्म। हम्म।
मसला ये है कि बेहतरी की जानिब जाएंगे। अब वज़ीर आज़म जो भी मौजूदा वज़ीर आज़म है शहबाज़ शरीफ साहब, उन्होंने ख़ुद ही कहा था कि जी इन्होंने जो है ना जो जितने प्रोजेक्ट्स पहले चल रहे थे उनको उन्होंने बंद कर दिया था, क्योंकि खान साहब ने तो बहुत सारे प्रोजेक्ट बंद किए और करने के बाद कहते थे कि इसमें घपला हुआ, लेकिन जब घपला साबित नहीं हुआ तो फिर उसी पर खुद ही इफ्तिताह कर लिया करते थे।
हम्म। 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 जी।
तो बात दरअसल ये कि देखें, तमाम चीज़ों को भुलाकर एक टेबल पे आना चाहिए। अवाम बाशऊर है, अवाम को ऐनी पता है कि कौन मुल्क के लिए बेहतर है और कौन अवाम के लिए बेहतर है। सब मिलकर काम करें तो अवाम को ख़ुद से पता चल सकता है कि कौन सा लीडर अवाम की फ़लाह के लिए काम कर रहा है और कौन नहीं कर रहा। देखिए, मेरे बानी जो मेरे फाउंडर शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को देख लीजिए, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को देख लीजिए, अवामों अवाम के दिलों में वो ज़िंदा क्यों है? क्योंकि उन्होंने स्ट्रगल की अवाम के लिए, उन्होंने डिलीवर किया अवाम को। तो जो इस तरह के कायदीन होते हैं वो फॉर एवर अवाम के दिलों में रहते हैं और राज करते हैं, चाहे उनके दिलों से, दिमाग से दूसरे जो लोग हैं, पॉलिटिकल पर्सन हैं, चाहे उनके जितने शदीद मुखालिफ हों। खान साहब शदीद तरीन मुखालिफ हैं pakistan पीपल्स पार्टी के, लेकिन वो जहाँ जाते हैं भुट्टो साहब का नाम लिए बगैर नहीं रह सकते। उसकी वजह क्या है कि वजह यही है कि वो सही मायनों में अवामी नुमाइंदा थे, अवाम की जड़ों में रहते थे, अवाम के अंदर रहने वाला शख्स था।
हम्म
क्योंकि भुट्टो साहब खुद ही कहते थे आ, मैं और अवाम एक है, एक भुट्टो आपके अंदर है और एक भुट्टो मैं हूँ। तो बात दरअसल ये कि जब तक आप अवाम के लिए सिंसियर होंगे, अवाम के लिए काम करेंगे, अवाम का साथ देंगे, अवाम आपको हमेशा याद रखेगी।
ठीक है। अच्छा जी, मैं आप सोशल वर्कर हैं, आपकी तरफ थोड़ा सा आती हूँ, थोड़ा सा माहौल एक मिनट के लिए चेंज करते फिर चेंज कर दूंगी। ये बताएं कि रमज़ान में क्या रूटीन थी, क्या एक्टिविटी थी, थोड़ा सा अपने बारे में बताएं। रमज़ान किस तरह से गुजर रहे थे?
रमज़ान शरीफ बहुत, हाँ रमज़ान शरीफ माशाल्लाह बहुत अच्छा गुजरा अल्हम्दुलिल्लाह, और अभी तक भी अल्हम्दुलिल्लाह बस ये बिल्कुल लास्ट अब डेज चल रहे हैं, दो दिन हैं।
हम्म हम्म
तो उसमें जो अवेयरनेस का पहलू जो सबसे अहम ये था कि उसमें सब्र, बर्दाश्त, हौसला और उसके साथ साथ एक दूसरे की मदद, उसके लिए आपको जो है वो आ, मैंने एज अ सोशल एक्टिविस्ट बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर किया वो वाइट कॉलर जो कभी भी फ्रंट पे आकर अपने मसाइल, प्रॉब्लम्स नहीं बताते हैं और चाहते हैं कि आ, उनकी तस्वीरों में खटाखट उनकी तस्वीरें लेके उनको यूज़ करके और उनको ये ना बताया जाए कि उनकी किस तरह की मदद की गई, किस तरीके से।
हम्म हम्म हम्म
कई लोग ऐसे होते हैं जो मदद लेने मतलब ऐसी मदद लेने से भूखा रह जाना ज़्यादा बेहतर समझता है।
ज़्यादा बेहतर से।
तो हम लोगों ने कोशिश यही की, हमारी टीम ने, I Q tales की टीम ने, हम लोगों ने ख़ासकर डिफरेंटली एबल्ड बच्चे, उनकी फैमिलीज़ के साथ और उसके अलावा जो बहुत ज़्यादा प्रिविलेज इलाकों में गरीब लोगों के साथ था, हमने राशन भी दिए, कपड़े भी दिए, सब कुछ लिए, लेकिन कहीं कोई भी नुमाइश नहीं की, कहीं भी अपलोड नहीं किया।
हम्म ये बहुत अच्छी चीज़, बिल्कुल।
और बाकी भी माशाल्लाह इस दफ़ा वैसे काफ़ी हद तक लोगों में ये शऊर था कि वो जो है कि एक हाथ दे और दूसरे हाथ को ना पता चले, और इस तरीके से उन्होंने अमल करने की कोशिश की। हमारी भी यही कोशिश थी, हमारी पूरी टीम माशाल्लाह से karachi से लेकर और पेशावर तक अल्हम्दुलिल्लाह छोटे छोटे इलाकों में हम लोगों ने सर्वे किया। मैं अभी फिफ्टीन पंद्रहवें रमज़ान को karachi वापस आई और मैं जो है वो रमज़ान शरीफ की भी दो से तीन रातें पहले से पंजाब चली गई थी, और लेकिन उसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा, सखर और सिंध के भी जितने जितने हमारे पास कॉल्स मौसूल हुई हमें, मेरे ख्याल में हमें ये शऊर देना बहुत ज़रूरी है कि आपके पास आजकल जो नंबर्स अवेलेबल है, हर जगह जो है ना वो फेक काम नहीं भी हो रहा, हो भी रहा है, लेकिन जहाँ नहीं हो रहा आपको लगे एतमाद है तो आप अपने मसाइल ज़रूर बताएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लोग उठ खड़े होते हैं एक दूसरे की मदद, जैसे जॉइंट हैंड जॉइंट वेंचर के साथ मिलके काफ़ी कुछ किया जा सकता है। ना सिर्फ आ, मतलब ए, जैसे आ, कुछ लोगों की आ, आने वाले वक्त के लिए फसल के लिए बहुत मसाइल थे उनके लिए, उसके अलावा कुछ लोगों को जैसे रिक्शा, चिंगची, कुछ लोगों के लिए जैसे दीवार बनवा देना किसी के घर की, ऐसे छोटे छोटे काम जो हैं, लेकिन वो उनकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखता है, बहुत अहमियत, बहुत बड़ी बात होती है।
हम्म। छोटे छोटे चुका। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन उसके साथ आप अगर एसी में बैठे हो, मैं सबसे ज़्यादा जो शऊर देती हूँ कि ख़ासकर जिस तरीके से एकदम आप देखें ब्लैंकेट के साथ ही आप एसी पे आए हो, इस दफ़ा वेदर और फोरकास्ट क्लाइमेट हमारा किस तरह चेंज हुआ है, तो उसमें जो ये था कि आपको आ, सब, जैसे मैं अगर फ़र्ज़ करें एसी कार में हूँ तो आगे जाने वाले बाइक वाले को मुझे रास्ता देना चाहिए, मुझे जो दूसरे लोग हैं रेड़ी पे जा रहे हैं थोड़ा सा मैं अगर सब्र तहम्मुल करूँगी उससे क्या होगा, एक तो एक्सीडेंट कम होंगे, आपको बहुत सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ों से लेकर बड़ी चीज़ों के साथ ये शख्सियत ज़ाहिर करती हैं आपकी, और हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत है।
हम्म। बिल्कुल।
आप, मैं, हम लोग कोई आ, बहुत बड़े बड़े कहीं आ, जैसे लीडर काम कर रहे हैं या वो, लेकिन अपने हलके में अपनी जैसे अपनी इस्तिताअत कह लेना चाहिए कि हम अपने तईं जितना अच्छा कदम बढ़ाएं उसमें हम लोग बढ़ते चले जाते हैं, साथ मिलते चले जाते हैं। अभी आ, एक एजुकेशन सिस्टम हुआ था, मतलब वहाँ पर क्या किया कि उन्होंने फसल की कटाई की वजह से, गंदम की कटाई की वजह से स्कूलों में छुट्टियाँ नहीं हुई, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपने घर की बच्चियों को बिठा लिया और जबकि लड़के जा रहे थे। हमें एक कॉल मौसूल हुई कि इस तरीके मैं पढ़ना चाहती हूँ, मैं अब तक फ़र्स्ट आती थी, वो स्कूल हमें सब कुछ पिक एंड ड्रॉप से लेकर किताबें, यूनिफॉर्म, जूते सब कुछ देता है, लेकिन मेरे घर वाले जो है ना मुझे नहीं निकलने देते। क्या 24 घंटे में कोई एक घंटा ऐसा नहीं है कि मुझे दिया जाए। तो हम लोगों ने उस इलाके का बाकायदा पूरा सर्वे करके वहाँ पर एक ऐसी ट्यूटर उन्हीं में से उन्हीं में से जो पढ़ी लिखी थी, माशाल्लाह एफ ए थी, इतनी उनकी तालीम के साथ उनको मज़ीद ट्रेनिंग दे के उनको शऊर दे के कि आप अपने इलाके में रहते हुए चार पैसे आपके भी बन जाएंगे और आप जो टाइम उन बच्चियों को सूट करता है आप जाओ, उनकी तालीम का सिलसिला नहीं रोकना चाहिए।
ठीक है जी, ये बहुत बहुत अच्छी चीज़ है, ये बहुत अच्छी चीज़ है।
तो ये चीज़ें हैं जो बिल्कुल thank you
Nice, very nice.
अच्छा, थोड़ा सा मैं आपकी तरफ आऊँगी, जो एक वाक़या जो बड़ा सोशल मीडिया पे हर जगह, अच्छा इसके लिए मैंने आ, सोशल मीडिया जितना देखा है, मैंने किसी को ये नहीं देखा कि उस पर सियासत करते हैं, अभी तक मैंने नहीं देखा।
so much.
लोगों ने यही कहा है कि बड़ा गलत अमल था, हम लोगों ने कम से कम इतनी शर्म तो आनी चाहिए थी कि हम कहाँ मौजूद है। इस वाक़ये पे आप क्या कहेंगे कि एक ऐसी कौम तैयार कर दी गई है कि वो इस तरह की सारी चीज़ें कौन सी जगह, मतलब हम ये भी नहीं सोच रहे कि हम ये जो अमल कर रहे हैं ये हम किस जगह पे कर रहे हैं, हम लोग इतना भूल चुके हैं, मतलब ये कौन सी जंग है जिसमें हम एक ऐसे, हाँ हाँ बिल्कुल, हम ये भी नहीं सोचते कि हम इतना बड़ा गुनाह करने जा रहे हैं।
आपस में ही लड़ रहे हैं, आपस में ही
इस पर आप क्या कहेंगे?
pakistan को बदनाम कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल,
देखिए एनी बात दरअसल ये मैं समझती हूँ कि मेरे पास तो वो अल्फाज ही नहीं है जो वाक़या हुआ है ज़ैन बुगटी के साथ।
हाँ हम्म
मैं नहीं समझती हूँ कि वो ज़ैन बुगटी के साथ हुआ है। मैं समझती हूँ कि जिस जितने लोग उस एक्ट में मौजूद थे, मैं आ, कोई कौन होती हूँ फतवा लगाने लगवाने वाली, लेकिन वो जो अमल था एक मुसलमानों वाला अमल नहीं था, ठीक है।
मौजूद थे, बिल्कुल बिल्कुल।
वजह यह है कि एक आप मुसलमान हो, आपके पास और बहुत सा, अगर आपने रिएक्ट, अव्वल तो रिएक्ट करने का कोई तरीका कार ही नहीं आपको, आप रिएक्ट कर सकते हो वोट ना देकर एक सियासी शख्सियत को, ठीक है, लेकिन ये कौन सा तरीका कार है कि इतनी मुकद्दस जगह, ठीक है, और pakistan से आप ताल्लुक़ रखते हो, वहाँ हज़ारों लोग मौजूद होते हैं और मुख्तलिफ ममालिक से लोग आए हुए होते हैं मुसलमान, उन पर आप क्या ज़ाहिर करना चाह रहे हो?
हम्म हम्म एग्जैक्टली हम्म जी
आपका मुल्क इतना खूबसूरत मुल्क है जिसे सोने की चिड़िया कहा जाता है, इतना खूबसूरत मुल्क और इतना अमन का गहवारा मुल्क, आप क्या देना चाह रहे हो मैसेज लोगों को कि हम इस तरह के लोग हैं, आपको कोई नहीं जानते, मुल्क से लोग आपकी पहचान रखते हैं, तो आप अपने मुल्क का वक़ार मजरूह कर रहे हो, ना सिर्फ मुल्क का वक़ार मजरूह कर रहे हो बल्कि इस्लाम को लोगों के सामने क्या मैसेज देना चाह रहे हो ताकि जो इस्लाम मुखालिफ हमारा दुश्मन है वो क्या हमसे सबक लेगा।
हम्म हम्म हम्म
वो तो कहेगा, हम तो कहते हैं, ठीक है ना, कि इस्लामी जो लोग हैं नाउज़ुबिल्लाह वो गलत अमल करते हैं। देखिए आपको उस जगह पे कम अज़ कम ये रिएक्शन नहीं करना चाहिए था, अव्वल तो कहीं भी नहीं करना चाहिए, लेकिन वो हमारे लिए मुक़द्दस मुकाम है और उन हस्तियों पे मेरी आल औलाद कुर्बान। वहाँ आपने जो हरकत की है, हमारा तो जो है ना शर शर्म से झुक गया। मैं समझती हूँ कि अगर हमें शर्म होती है और थोड़ी सी भी शर्म हया है तो उन जैसे लोगों को मैं समझती हूँ पाकिस्तानी रियासत ही उनको शनाख्त करे और जब हमारे मुल्क में आए कम अज़ कम उन्हें सख्त से सख्त सज़ा।
पर अभी एक खबर तो ये भी सोशल मीडिया पे चल रही है ना कि कुछ उन पे जुर्माना और पाँच साल की कैद का भी कोई इस तरह का, इसमें कितनी हकीकत है?
एनी एनी देखें, एनी मेरी एक बात सुने, वल्लाह आलम मैंने भी आपकी तरह सोशल मीडिया पे ज़रूर देखा है वल्लाह आलम, लेकिन एक इतना बुरा अमल करने के बाद आप जुर्माने से क्या समझते हो कि हम बेहतर हो जाएंगे?
हम्म हम्म हम्म।
जो शख्स बुरा होगा उसकी तो हौसला अफजाई होगी, ठीक है जी जुर्माना हो गया कल मैं कुछ और कर लूँगा। नहीं, इन लोगों को सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए। और मुझे बताएं ना कि ये कौन सा अमल है कि वहाँ पे अगर आप एक सियासी लीडर हैं, आप उसको इतनी ख़राब गालियाँ दे रहे हो। गालियाँ देने के अलावा मैंने वीडियो में देखा है कि एक शख्स पीछे से भागता हुआ आया, लपकते हुए आपने उनके बालों को नोचा है, तो आप क्या मैसेज दे रहे हो? आप अपनी नई नस्ल को क्या मैसेज दोगे इसका?
हाँ बिल्कुल।
देखिए हर एक्शन का रिएक्शन ज़रूर होता है नहीं, और फिर खुदा ना करे कि इस तरह का हो गई।
हम्म। अच्छा, साथ मतलब औरत कभी आपको इतनी भी शर्म नहीं कि औरत, वो मरियम औरंगजेब थी साथ, मतलब आस पास से आप लोग अल्फाज बोल रहे हैं, फिर करीब करीब आ रहे हैं और इस तरह का माहौल आप लोगों ने पूरा बनाया हुआ है।
जी मरियम औरंगजेब,
मुसलमान हम अपने आप को कहते हैं, फिर हम लोग ये नहीं सोचते कि किसी पे तोहमत लगाना कितनी कितना बुरा अमल है। हम चोर चोर कह रहे हैं, सब कुछ कह रहे हैं, आपको कंफर्म है वो अभी तक कोर्ट से कहीं से चोर जाहिर हुए हैं?
लेकिन कहे कहाँ रहे,
आप कैसे, हाँ आप कैसे तोहमत लगा सकते हो?
डिक्लेयर ही नहीं हुए, डिक्लेयर ही नहीं हुए।
इस्लाम आपको नहीं सिखाता कि आपने किसी पे इस तरह से तोहमत नहीं लगानी है। खैर इस पर हम और भी डिटेल में बात करेंगे, अभी हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
कहाँ जाएंगे आगे, कहाँ तक जाएंगे?
बिल्कुल, वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा show weekend shine with Ainy Shah. अच्छा, बात हो रही थी तोहमत पे, थोड़ा सा आप बताएं कि किसी पे इस तरह से तोहमत लगाना जो कि अभी देखिए कहीं से भी साबित नहीं हुआ, ये सिर्फ बात ही हो रही है, ये केस ही चल रहे हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, तो और तोहमत लगाना, अगर हम इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूँ, क्योंकि रमज़ान गुजर रहे हैं तो हमने तो आज तक यही सुना है कि आप किसी पे तोहमत नहीं लगा सकते, क्योंकि अगर आपने किसी पे तोहमत लगाई तो वो अल्लाह की नज़र में अच्छा अमल नहीं है और आप गुनहगार होते हो, और अगर वो तोहमत जो आपने लगाई है अल्लाह ना करे वो कंफर्म हो भी ना, ऐसा कुछ ना हो, तो फिर तो आप बड़े गुनहगार हैं। तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं इस बात को बिल्कुल सख्ती से इसकी मजम्मत करूंगी कि जब तक किसी का साबित ना हो।
हम्म
लेकिन मैं वही बात जब मैंने अभी पहले ब्रेक से जाने पे से पहले बात की थी कि हमें जो है ना सब्र, बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
इलेक्शन होने pakistan का इंशाअल्लाह ताला और अच्छा फैसला होना है, दोबारा अवाम उठेगी, सारे मिल के क्यों ना अभी का जो वक्त है इस पीरियड को भी, इस टाइम पीरियड को भी एक अच्छे तरीके से करें कि जग हसाई ना हो।
हम्म इंशाल्लाह। हम्म
दुनिया हम पर हंस रही है, बजाय इसके कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे पूरा pakistan हमारे सियासतदानों से लेकर आम आवाम तक, आम बच्चा बच्चा सब जज्बाती हुए हुए हैं, बजाय मतलब एक जो अकल शऊर के साथ आपके जो फैसले होते हैं ना, उसका इस वक्त फुकदान हो रहा है।
मेरा मेरा आ, मतलब आपने जो कहा है ना कि सियासतदान से लेके अवाम तक भी, तो मुझे ये लगता है कि घर में जब एक कमांड बाप की या माँ के हाथ में होती है ना, तो बच्चे उसी तरह से चलते हैं।
अब होना चाहिए
अब कमांड जिनके हाथ में इस टाइम उन्होंने रखी हुई है ना, और वो जिस तरह से अपनी अवाम को, पता नहीं कुछ लोगों को बुरा भी लगे कि वो जिस तरह से चला रहे हैं इस टाइम, और आवाम भी चल रही है, वो दुखती हुई रग, असल में हम बड़े ना आवाम जो है ना बड़े सेंसिटिव है, हमारी दुखती हुई रग है कोई जिसको पकड़ लिया गया है और उसको पकड़ के ना बताया जा रहा है कि तुम जो हो ना गुलाम हो और तुम ये हो और तुम वो हो, हम उसी पे चल रहे हैं।
इसी चीज। हाँ
नहीं भाई, हम क्यों गुलाम हैं? हम एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं, हम अपने फैसले हमारे मुल्क के अच्छे हो रहे हैं, हम आ, मतलब क्यों गुलाम हैं, हमें क्यों ऐसी बात की जा रही है?
बिल्कुल, मौका दिया जाए। देखिए, मैं ये समझती हूँ कि मौका दिया जाए, इलेक्शन होने चाहिए।
हाँ। हम्म
अगर फ़र्ज़ करें इस तरह का माहौल हम बना रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि साल डेढ़ साल बाद इलेक्शन हो, कोई दरमियानी हल निकालते हुए, कोई एक दरमियान का फैसला करते फैसला करते हुए कुछ अरसे में कर ले।
हम्म हम्म हम्म
जो इंतजाम जिस इदारे को चाहिए, हर एक डिपार्टमेंट है।
हम्म
देखिए, इलेक्शन कमीशन अगर रेडी है, अगर वो समझता है कि मुझे चार महीने में, तीन महीने में, छः महीने में मैं pakistan की इस चीज़ को कवर करते हुए हम इलेक्शन करवा सकते हैं, तो उनसे पूछा जाए।
हम्म
अगर अदालत, जज वो समझते हैं कि ये जिन जिन के कागजात हमारे पास आ रहे हैं, जो जो कैंडिडेट्स खड़े हो रहे हैं, उनके लिए उनको सपोर्ट करें।
हम्म
मतलब हर एक चीज़ का एक पढ़े लिखे अंदाज में सब होना चाहिए, ताकि मुझे, मैं बार बार इसलिए आज आ, समझ लें कि मैं भी इस मामले में बहुत इमोशनल हूँ कि हमारी न्यू जनरेशन के लिए एक अच्छा रास्ता देकर जाएं और अच्छे तरीके से आ, उसको, इसको निभाना भी चाहिए, इसको इख्तिताम तक भी लाना चाहिए।
ठीक ठीक एग्जैक्ट हाँ।
देखिए, जिसके जिसकी किस्मत में जो लिखा होता है, अगर इख्तिदार की कुर्सी है उसको ज़रूर मिलेगी।
ठीक है।
किरदार कुशी करके या अपना आप ये करके कि मैं आला हूँ, वो आ, मतलब नहीं कोई काम नहीं कर सकता, तो ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म, बिल्कुल
अवाम को मौका देना चाहिए, अवाम ही अपना फैसला कर सकती है माशाअल्लाह।
बिल्कुल। अच्छा, मैं आपकी तरफ आऊँगी। इलेक्शन का इन्होंने कहा कि तीन महीने और चार महीने में करवा दें, तो आप मुझे बताएं मुल्की हालात इस चीज़ की इजाज़त देते हैं कि हमें इलेक्शन करवाने चाहिए?
जो भी, हाँ।
इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं ये नहीं कहती हूँ कि, मैं तो कहती हूँ मतलब अपनी पार्टी के हवाले से अगर कहूँ कि आज अगर इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर दे कि इलेक्शन होने जा रहे हैं तो हम तो उसके लिए तैयार हैं।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन बात दरअसल ये है कि देखें अरबों रुपया लगता है और दूसरी बात यह कि तकरीबन डेढ़ एक साल के करीब, डेढ़ सवा साल डेढ़ साल के करीब रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं समझती हूँ कि ये पूरा अगर हो जाए, नहीं तो वैसे भी इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन करवाने हैं तो वो तो कह चुके हैं कि छः सात माह हमें लगेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो चलें जी, according to the election commission अगर छः सात माह भी लगते हैं तो छः सात माह में खान साहब बैठे सुकून से और बिल्कुल जलसे जुलूस और ये सब कुछ करना उनका जमहूरी हक है, वो ज़रूर करें, लेकिन कम अज़ कम लोगों के अंदर इंतशार पैदा ना करें।
हम्म। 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 हक है। एग्जैक्टली।
आप आवाम के पास जाने वाले बने और आवाम को ये बताना पसंद करेंगे आप कि मैंने आप लोगों के लिए क्या किया। क्या ये अच्छी बात हो कि खान साहब बताएं उन जलसों जुलूसों में कि मैंने अपने इस टाइम तकरीबन पौने चार साल के अंदर मैंने आपके लिए ये ये बेहतरी के काम किए, तो मेरे ख्याल में ये ज़्यादा बेहतर होगा, ना कि आप लीडर्स को चोर कहें, अचक्का कहें। आपके कहने से ना कोई चोर होगा, ना आपकी गाली देने से किसी को गाली जाएगी, बल्कि आपका अपना इमेज ख़राब होता है।
हाँ।
आप एक सियासी जो है ना लीडर हैं, आप एक पार्टी के लीडर हैं और बीइंग अ लीडर मैं समझती हूँ कि आपके जो पर्सनालिटी है वो नेगेटिविटी का शिकार होती है और इस चीज़ से परहेज़ करना चाहिए।
जी।
<clears throat> देखें, मैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की बात करूँगी चूँकि मेरे वो चेयरमैन हैं। आप किसी महफिल में, किसी भी आप जलसे में देख लें, किसी जुलूस में देख लें, इवन के karachi से लेके इस्लामाबाद का लॉन्ग मार्च किया, किसी एक स्पीच उठा के देख लें कि उन्होंने कोई आ, मतलब ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल की हो जो नाजेबा हो। बल्कि अगर हम किसी Talk Show में बात कर लें तो हमसे बाज़ पुर्स हो जाती है कि किसी भी लीडर को नहीं कहना।
नहीं कहना चाहिए, बिल्कुल।
उसकी वजह क्या है कि देखिए, मैं अगर मुझे मुझे मेरे माँ बाप अजीज़ हैं तो इसी तरह हर एक को अपना लीडर अजीज़ है, हर एक के फ़ैन फॉलोअर्स हैं।
हम्म हम्म। हाँ, मतलब वो अपने वर्कर्स को भी एक अच्छी अच्छी बात सिखाते हैं।
अब जी बिल्कुल, अब फ़ैन फॉलोअर्स का मतलब ये नहीं होता कि अगर ऊपर की टॉप लीडर गाली दे रही है तो नीचे के लिए लाजिम हो गया कि आपने भी गाली देनी है।
हम्म हम्म।
ऊपर की टॉप लीडरशिप कह रही है चोर अचक्का, तो उन्होंने उससे दो चार आगे बढ़ा के देनी है।
हम्म।
ये चीज़ इस ट्रेंड को ख़त्म होना चाहिए।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लेके आए। सेगमेंट का टाइम ख़त्म हो चुका है। अच्छा जी नाजरीन, आज ये बात करने जो मैंने की है, हो सकता है कि कुछ लोगों को मेरा ये सेगमेंट देख के बहुत तकलीफ़ का सामना करना पड़े, क्योंकि मैंने हक सच की बात कर दी है और वो मैं करती रहूँगी, क्योंकि आ, मेरे अंदर एक चीज़ मौजूद है कि मैं सच्चाई ज़रूर बयान करती हूँ। कुछ लोगों को अच्छी लगती है, कुछ लोगों को बुरी लगती है, पर मैं एक चीज़ कहती हूँ, हरम शरीफ का तकद्दुस पामाल करने की ज़रूरत क्या थी, मतलब ये सियासत करने की जगह थी। मैं ये नहीं कह रही कि वहाँ पीटीआई के वर्कर्स थे, लोगों का ये कहना है कि हाँ सारे पीटीआई वाले वहाँ गए हुए थे। टीम तैयार किसने की, अवाम को किसने इन चीज़ों पे उकसाया, किसने तैयार किया? बहुत सारे लोग सुन के मुझे नाराज़ भी हो रहे होंगे, पर बात समझने वाली है कि हम उस लेवल पे आ चुके हैं कि हमें सही और गलत की पहचान ख़त्म हो चुकी है। हम आम जगह पे भी अगर खड़े होते हैं चार लोग, तो किसी ने एक पार्टी का अच्छा कहा, किसी ने दूसरी पार्टी का अच्छा किया, दोनों की लड़ाई हो जाती है। ठीक है, अब वो माहौल बन चुका है। फिर वहाँ एक औरत, मरियम औरंगज़ेब, एक औरत, औरत की एक इज़्ज़त, रिस्पेक्ट, एक शर्म लिहाज होता है, हमें तो यही सिखाया गया है। अब आपने वो शर्म लिहाज भी नहीं रखी, जो अल्फाज आप लोग यूज़ कर रहे थे, जिस तरह करीब आ रहे थे, मतलब वो देख के मैं तो सोचती हूँ कि हम बहुत गलत ट्रैक पे चले गए हैं। अभी भी संभलने की ज़रूरत है, अभी भी हम संभल जाएं, अभी भी बेहतरी की तरफ आ जाएं। हम सब का मकसद है, हम सब का मकसद है pakistan के साथ जुड़े रहना, pakistan तरक्की करता रहे और इसी तरह हम आज़ाद रहें और pakistan दुनिया में इसी तरह अपना नाम बनाता रहे। लेते हैं एक ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।